नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आपने भी कभी न कभी ट्रेन में, बस में या फिर किसी ऐसे पब्लिक प्लेस पर किन्नर और या हिजड़ों को देखा होगा। तो हो सकता है आप भी कभी न कभी ऐसा जरूर सोचते होंगे कि आखिर ये लोग कहाँ से आते हैं, क्यों बनते हैं ऐसा, आखिर क्या गड़बड़ी हो जाती है कि ये हमसे इतने अलग हो जाते हैं। इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं कि एक transgender और एक intersex में क्या अंतर होता है। वैसे तो इनकी बहुत सारी टाइप्स हैं, चाहे वो होमोसेक्सुअल हों, बाइसेक्सुअल हों, क्वेर हों और भी फलाना फलाना बहुत सारे होते हैं, लेकिन हम सिर्फ दो में डिफरेंस आज क्लियर करेंगे कि आखिर ये क्यों होते हैं, ऐसा क्या होता है कि ये हमसे अलग हो जाते हैं। और सबसे बड़ी बात, अगर वो एक transgender है तो हम उसे पहचाने कैसे हैं, क्योंकि intersex तो आमतौर पर पहचानने में आ जाते हैं, जिसे हम hijda या kinner भी कहते हैं। तो चलिए पहले हम transgender के बारे में बात करते हैं। चलिए मान लीजिए कि आपके घर में एक बच्चा पैदा हुआ। अब वो देखने में लड़का या लड़की हो सकता है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो जन्म के समय कैसा दिखता है, ठीक है। अब होता क्या है कि जैसे ही बच्चे का जन्म होता है, यानी जन्म से पहले थोड़ा बहुत समय पहले ही, जैसे ही बच्चा एम्ब्रियो के अपने फेज में होता है, उसके अंदर टेस्टिस बनने शुरू होते हैं और टेस्टिस बनता है तो उसके अंदर एक हार्मोन सिक्रीट होती है, जिसकी वजह से उस बच्चे का जो अपीयरेंस होता है वो लड़के जैसा होता है, और अगर ऐसा नहीं होता है तो उसका अपीयरेंस लड़की जैसा होता है। और इसी दौर पर उसके दिमाग में भी डेवलपमेंट होता रहता है, यानी उसका ब्रेन भी डेवलप करता है। इस हिसाब से आप समझ सकते हैं कि जब एक बच्चा लड़का या लड़की बन रहा होता है अपने माँ के पेट में ही, तभी उसका दिमाग भी डेवलप हो रहा होता है। वो एक लड़के की तरफ से डेवलप होता है या फिर एक लड़की की तरफ से। लेकिन transgender के केस में ये होता है कि किसी वजह से उनका जो फिजिकल अपीयरेंस है वो लड़का या लड़की तो हो जाता है, लेकिन उनका जो ब्रेन का डेवलपमेंट होता है वो थोड़ा गड़बड़ हो जाता है। यानी कि अगर वो लड़का हुआ तो आज से 20 साल बाद वो देखने में तो बिल्कुल लड़का होगा, लेकिन उसका दिमाग अगर एक लड़की की तरह से डेवलप हो गया है तो उसको लड़का होते हुए भी अट्रैक्शन जो है वो एक लड़के की तरफ ही जाएगा, क्योंकि आपको देख के तो वो लड़का दिखता है, लेकिन आप नहीं जानते कि उसका दिमाग किस हिसाब से डेवलप हुआ है, उसके दिमाग में कौन कौन से क्रियाएं चल रही हैं और उसके अंदर किस तरह के हार्मोन प्रोड्यूस हो रहे हैं कि उसको एक लड़की ना पसंद होकर एक लड़का पसंद आता है। इसी को बोलते हैं transgender. यानी कि उसका पूरा फिजिकल अपीयरेंस एक लड़के जैसा है, लेकिन उसका दिमाग एक लड़की की तरह डेवलप हुआ है, इसीलिए वो एक लड़की की तरह सोचता भी है। अब बिल्कुल ऐसा ही होता है जब एक लड़की transgender होती है, यानी कि देखने में वो लड़की ही दिखती है, लेकिन उसका जो बनावट है वो एक लड़के जैसा होता है। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर ये बनावट दिमाग को लेकर हम ऐसा क्यों कह रहे हैं। देखिए, होता क्या है कि एक लड़के का दिमाग जिस हिसाब से डेवलप होता है वो साइज में थोड़ा बड़ा होता है कंपैरिजन लड़की के।
वहीं एक लड़की का जो दिमाग होता है वह नॉर्मली लड़के के दिमाग से थोड़ा अलग होता है, यानी कि साइज में छोटा भी होता है और भी बहुत सारे डिफरेंसेस होते हैं, हम उस पर नहीं जाएंगे। मोटी मोटा यही है कि लड़के का दिमाग और एक लड़की के दिमाग का जो डेवलपमेंट होता है आमतौर पर वो भी बिल्कुल अलग अलग होते हैं। ऐसा होता है कि एक नॉर्मल लड़के में नॉर्मल लड़के की तरह ही दिमाग भी डेवलप होता है, इसलिए वो नॉर्मल लड़के की तरह बिहेव करता है। लेकिन transgender के केस में ये नहीं होता है। शरीर लड़के की तरफ हो गया या लड़की की तरह हो गया, लेकिन उसका जो दिमाग है वो बिल्कुल ऑपोजिट डेवलप हुआ है, तो वो अपना काम बाद में आकर करता है। अब ये सारा जो खेल होता है वो होता है SRY gene के कारण। ये Y chromosome पे पाए जाने वाला एक जीन है जो कि एम्ब्रियो के फेज में ही अपना जो असर दिखाता है। इससे होता क्या है कि जिस एम्ब्रियो में SRY gene activated होते हैं वह इस तरह के ट्रिगर करते हैं हमारे सिस्टम को कि वह टेस्टिस बनाए, यानी कि टेस्टिस तो मेल में ही होता है, तो जब टेस्टिस बन जाता है एम्ब्रियो में ही तो फिर होता क्या है कि एक हार्मोन सिक्रीट होता है और वो हार्मोन इस तरह से काम करता है कि उस बच्चे की जो पूरी बनावट है वो एक लड़के की तरह डेवलप हो। अब वो एक लड़के की तरफ जब डेवलप होता है तो उसी दौर पर उसका दिमाग भी एक लड़के की तरह ही डेवलप होता है, जो आगे चलकर एक नॉर्मल लड़का बनता है। ऐसे ही जब ये SRY gene किसी वजह से ठीक से काम नहीं करता या अपना असर नहीं दिखा पाता तो उसका डेवलपमेंट तो लड़के जैसा हो जाता है, लेकिन उसका ब्रेन जो है वो एक लड़के की तरफ डेवलप नहीं होता, एक लड़की की तरफ ही डेवलप रह जाता है। इसी वजह से वो transgender हो जाते हैं, क्योंकि उनका ब्रेन फिर भी एक लड़की की तरह ही सोचता है। यानी कि मोटी मोटा कहें तो नेचर ने सिर्फ लड़की ही बनाया है, सिर्फ एक SRY gene ही है या Y chromosome आप कह लीजिए, इसकी वजह से ही हम लड़की से लड़के में कन्वर्ट हो जाते हैं और ये सारा खेल एम्ब्रियो में ही होता है। वरना नेचर ने आमतौर पर हर बच्चे को शुरुआत में लड़की ही बनाया होता है। लेकिन अगर हम इसे थोड़ा हट के बात करें intersex की, तो देखिए होता क्या है कि जब फर्टिलाइजेशन होता है उससे पहले हमारे शरीर में अलग अलग तरह की क्रियाएं होती हैं, यानी कि फर्टिलाइजेशन, जाइगोट बनना, इस तरह की जो प्रोसेस होती है उसमें क्या होता है कि क्रोमोसोम की जो संख्या होती है उसमें कुछ क्रोमोसोम की संख्या बढ़ या घट जाती है। जैसे मान लीजिए कि आपको पता होगा इंसानों में 23 जोड़े क्रोमोसोम पाए जाते हैं, लेकिन अगर इनकी संख्या में कभी बढ़ोतरी हो जाए या कुछ घट जाए, ऐसे में जो अपीयरेंस होता है जिसे हम intersex बोलते हैं, वह ना तो लड़के का होता है ना ही लड़की का होता है। मान लीजिए लड़की में एक वाई क्रोमोसोम एक्स्ट्रा ऐड हो गया या फिर एक एक्स क्रोमोसोम ही एक्स्ट्रा ऐड हो गया, तो 23 जोड़ों की बजाय हो सकता है कि 24 जोड़े हो जाएं या फिर उससे कम या उससे ज़्यादा हो जाए। तो ऐसे जो उलटफेर होते हैं फर्टिलाइजेशन के समय ही, उस समय इसी वजह से हम intersex को देखते हैं, जिसको हम आसानी से बता सकते हैं क्योंकि वो देखने में बिल्कुल अलग से दिखते हैं और वो पता चलता है कि ये या तो लड़के हैं या फिर लड़की है या दोनों के मिक्सचर हैं।
तो आप समझ गए होंगे कि एक transgender और एक intersex हमसे कैसे अलग होते हैं और ये क्यों बनते हैं। हालांकि आपको एक मज़ेदार बात बताते हैं कि इनका हमारे समाज में बहुत बड़ा इम्पोर्टेंस है। आज से नहीं, आदिकाल से ही हम transgender को बहुत भाव देते हैं, लेकिन सिर्फ कभी कभार देते हैं। लेकिन 2014 में भारत सरकार ने भी माना कि transgender को थोड़ी इज्जत देनी चाहिए। 2014 में ही भारत सरकार ने transgender को थर्ड जेंडर के तौर पर एक्सेप्ट कर लिया, यानी कि अब ये भारत में थर्ड जेंडर के तौर पर माने जाते हैं और इनको कुछ अधिकार भी मिले हुए हैं। अब भारत सरकार ने जब मान लिया तो जाहिर सी बात है अब इनकी बात की सुनवाई भी होती है और ये बिल्कुल हमारे और आपके जैसे ही इस देश में रहकर अपने अधिकारों के लिए कोर्ट कचहरी जा सकते हैं या फिर अपनी बात कर सकते हैं। लेकिन दिक्कत ये है कि आज भी इनके जो लेकर हमारे मन में कुछ गलत भावनाएं होती हैं या फिर हम उस तरह से इनको एक्सेप्ट नहीं कर पाते जैसे कि करना चाहिए, क्योंकि हमें नॉलेज की एक तो कमी होती है और ये हमसे बिल्कुल अलग दिखते हैं। सबसे बड़ा समस्या यही है, क्योंकि अलग दिखने का मतलब हम मान लेते हैं कि ये बुरे हैं, जबकि ऐसा नहीं है। हाँ, ये हो सकता है कि इनके बिहेवियर कई बार आपको ना पसंद आए, तो इसमें कुछ हमारी भी गलतियां होती हैं क्योंकि हम उनको वो मौका नहीं देते कि ये हमारी तरह और आपकी तरह ही आम ज़िंदगी जी सकें, कहीं नौकरी कर सकें, कमा खा सकें। तो इस वजह से ये कुछ ऐसे काम करते हैं इनको ताकि कुछ पैसे मिल जाएं, जो कि कई बार हमें अच्छे नहीं लगते। फिलहाल हम उन सब चीज़ों पर नहीं जाएंगे, बस आपसे यही कहेंगे कि अगर आप इन सब चीज़ों को समझते हैं, आपको एक नॉलेज है, तो आप ये बात तो समझ गए होंगे कि भगवान ने इनके साथ थोड़ा तो भेदभाव कर दिया है जिसकी वजह से ये हमसे थोड़े अलग है। लेकिन असल में ये बुरे नहीं हैं, बस वही है कि ये थोड़े से जेंडर को लेकर या तो किसी तरह से मिक्स हो गए हैं या फिर कुछ ऐसी कमियां रह गई जो एक आम आदमी में नहीं होती हैं, बस इतना ही फ़र्क है। और ये हमसे बिल्कुल भी अलग नहीं है, ना ही कुछ ऐसा है जिससे कि हमें इनसे नफरत करनी चाहिए। उम्मीद है आज के बाद आप भी इनको बेहतर समझ पाएंगे और हो सकता है आपकी सोच में थोड़ा बदलाव हो जाएगा। हालांकि हम transgender से ये रिक्वेस्ट ज़रूर करेंगे कि थोड़ा वो अपने बिहेवियर को भी बदल ले, क्योंकि हर किसी को शायद उनका बिहेवियर ना पसंद आए। पर्सनली मुझे भी नहीं आता है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि थोड़ा वो भी सुधर जाए, थोड़ा हम भी सुधर जाएँ और हो सकता है कि समाज में इन्हें एक अच्छा अवसर मिल जाए रहने और जीने और खाने का। आप इस बारे में क्या सोचते हैं, मैं कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।